हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे check कर सकते हैं कि आपके bank account में आपका aadhar card link है या नहीं link है। तो इस video में आपको बहुत ही सिंपल तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने घर बैठे अपने MOBILE से ही check कर सकते हैं कि आपके bank account में आपका aadhar card link है या नहीं link है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर video pasand aaye तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड अपने bank account में अपना aadhar card link है या नहीं link है, इसको check करने के लिए सबसे पहले आपको अपने MOBILE में या LAPTOP में कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर लेना होगा और वहाँ पर टाइप करना होगा uidai। Type करके सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद U I D A I dot G O V dot in सबसे ऊपर ही आ गया, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे aadhar card का जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं कई सारा ऑप्शन है, गेट आधार, अपडेट आधार और यहाँ पर देख सकते हैं आधार सर्विसेज। तो यहाँ पर ये ऑप्शन नहीं मिलता है, आपको जाना होगा। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है माई आधार। माई आधार पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं गेट आधार, अपडेट आधार और यहाँ पे आधार सर्विसेज में नीचे जब आएंगे और यहाँ पे लिखा है check Aadhaar bank linking status, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं check Aadhaar bank linking status, नीचे आना होगा और यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है आधार नंबर। आपको अपना यहाँ पे आधार नंबर डाल करके या आप अपना वर्चुअल आईडी नंबर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना आधार नंबर ही डालूंगा। उसके बाद ये जो कैप्चा है, कैप्चा डाल के सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना होगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमारे MOBILE पर एक ओटीपी आ चुका है, सत्तासी बासठ तैंतीस, सत्तासी बासठ तैंतीस यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद सबमिट पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे देख सकते हैं check Aadhaar bank linking status, यहाँ पे congratulation your Aadhaar bank mapping has been done. तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं आधार नंबर का 4 डिजिट यहाँ पे शो होगा और यहाँ पे देख सकते हैं बैंक लिंकिंग स्टेटस यहाँ पे इनएक्टिव लिख रहा है, बैंक लिंकिंग डेट 19/10/2020 यहाँ पे लिख रहा है, बैंक नेम है एयरटेल पेमेंट बैंक लिमिटेड। तो यहाँ पर मेरा एयरटेल पेमेंट बैंक लिमिटेड यहाँ पे शो कर रहा है और यहाँ पर बैंक लिंकिंग स्टेटस मेरा इनएक्टिव है। आपका यहाँ पर इनएक्टिव है या एक्टिव है, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप भी यहाँ पे check कर सकते हैं कि आपका aadhar card आपके bank account से link है या नहीं link है।